जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि central bank of india में आप लोग पैसा निकालने के लिए जाते हैं तो आपको ये फॉर्म भरने की आवश्यकता होती है और इसी फॉर्म में आप लोग जितना पैसा निकालना चाहते हैं, पाँच हज़ार, दस हज़ार, तो इस फॉर्म को भरते हैं तभी आपको बैंक में आपको वहाँ पर पैसा दिया जाता है। तो मैंने देखा कि बैंक पर किसी मतलब कई व्यक्ति को फॉर्म भरना नहीं आता है, मतलब दिक्कत आ रहा था, तो मैंने सोचा कि इस पर वीडियो बना दिया जाए, ठीक है। तो ये फॉर्म आपको बैंक में इजीली मिल जाएगा और आपको सही सही भरना है ताकि फॉर्म भरने के बाद आपको कहीं वहाँ पर रद्द ना कर दे, क्योंकि आप भर देंगे कहीं गलती भर देंगे तो आपको फॉर्म वापस फिर से भरना पड़ेगा दूसरा फॉर्म लेके, तो गलती नहीं करना है। और सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आप पैसा निकालने के लिए जा रहे हैं तो आपके पास आपको एक इस, जिस बैंक में है उस बैंक का पासबुक भी साथ में ले लेना है, क्योंकि यहाँ पर लिखा है यह फॉर्म चेक नहीं है, इसके साथ पासबुक, पासबुक जरूरी है, यानी पासबुक के साथ आपको ले जाना है इसको, ठीक है। तो चलिए हम इसको कैसे भरते हैं हम देखते हैं। देखिए सबसे पहले आप जिस तारीख को पैसा निकालना है उस तारीख का यहाँ पर डेट लिख देंगे। जैसे मान करिए आज का तारीख है दस तारीख, ठीक है, तो यहाँ पर दस लिखेंगे, ठीक। और यहाँ पर महीना डालेंगे, महीना किमा है वो केमा महीना है वो डालेंगे, और कौन सा साल है ये दो हज़ार तेईस है तो तेईस यहाँ पर मैंने डाल दिया, ठीक है। ये डालने के बाद आप जहाँ खाता खुलवाए हैं वहाँ का ब्रांच का नाम डाल दीजिएगा। पासबुक के साथ रहेंगे तो पासबुक में सब कुछ दिया रहता है, ठीक है। तो मेरा ब्रांच है राजनगर, तो मैं राजनगर देता हूँ, राजनगर। मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि अगर आप हिंदी में लिखना चाहते हैं तो वो भी आप लिख सकते हैं, आपका गलत नहीं होगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पर लिखेंगे मुझे कितना पैसा निकालना है, मुझे निकालना है पाँच हज़ार रुपया, तो मुझे यहाँ पर हिंदी में लिखना होगा, ठीक है, पाँच हजार रुपया मात्र। ये आपको अगर आप अंग्रेजी में लिखना चाहते हैं तो यहाँ पर लिखेंगे फाइव थाउजेंड रुपीज ओनली, ध्यान समझिएगा, फाइव थाउजेंड रुपीज ओनली लिखेंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पर भी, यहाँ पर भी लिखना होगा, पाँच हज़ार निकाल रहे हैं तो पाँच हज़ार लिखना होगा यहाँ पर इस तरह से, और इस तरह से ऐसे कर देंगे, ठीक है। ये करने के बाद आप क्या करेंगे, आपको यहाँ पर आपका जो भी अकाउंट नंबर है वो अकाउंट नंबर यहाँ अपने पासबुक में देख करके अच्छे से भर लेना है, ठीक है, कटखुट नहीं करना है, ठीक। तो मैं भर लेता हूँ, अच्छे से भरिएगा, ठीक है, ताकि आपको फॉर्म रद्द ना हो, ठीक है। और आपके पासबुक में देख लेना जो नाम है आपका वो नाम सही सही यहाँ पर भरना है। अगर हिंदी में है तो हिंदी में लिखना, अंग्रेजी में वैसे रहता है तो वो पूरा नाम यहाँ पर आप डाल दीजिएगा। जैसे मेरा नाम है रोशन कुमार, ठीक है, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ रोशन कुमार।
ये मैंने अपना नाम लिख दिया, आपका जो नाम हो वो सही से यहाँ पर लिख दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर लिखा है, ध्यान समझिएगा, उसके बाद यहाँ पर लिखा है, ध्यान समझिएगा, खातेदार का हस्ताक्षर, यानी जो व्यक्ति पैसा निकाल रहे हैं वो अपना साइन करेगा, ठीक है। जैसे मैं अपना साइन करता हूं, ठीक है। और उसके बाद अगर आप अंगूठा निशान देते हैं तो आप यहाँ पर अंगूठा निशान दे देंगे, ठीक है। और ये डालने के बाद आप लोग क्या करेंगे, इसका सेकंड यहाँ पर उल्टा लेंगे पन्ना को। पन्ना को उल्टाने के बाद, उल्टाने के बाद आप यहाँ पर जो साइन वहां पर किए हैं वैसे ही साइन यहाँ पर भी करेंगे। दो बार साइन करना होगा ऐसे, ठीक है, इस प्रकार से, इस प्रकार से आपको साइन करना होगा। अगर कोई व्यक्ति अंगूठा निशान देता है तो एक अंगूठा निशान यहाँ पर देगा और एक अंगूठा निशान यहाँ पर देगा। तो आपका इसी प्रकार से फॉर्म भरेंगे तो आपका पैसा दे देगा। लेकिन आप लोग क्या करेंगे, पासबुक ले लेंगे, पासबुक में ये फॉर्म डाल देंगे और ये फॉर्म डालने के बाद आप जाएंगे कैश काउंटर पर, आपको पैसा दे देगा। इस कॉलम सब में कुछ नहीं भरिएगा, नहीं तो आपका फॉर्म रद्द हो जाएगा। I hope कि वीडियो समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि मैं इसी प्रकार से वीडियो इन्फॉर्मेशन के लिए देता रहता हूं। तब तक मिलते हैं, जय हिंद, जय भारत।